तो हम कंटिन्यू करते हैं हमारा प्रॉपर्टी ऑफ लॉग जो कि हम पढ़ रहे थे तो लास्ट प्रॉपर्टी जो मैंने डिस्पैस की थी अपने लेक्चर में डैट वास बेस चेंजिंग के रहे तो उसको देख लेते हैं तो क्या थी हमारी लॉग ऑफ A to the base B क्या कर सकते हैं हम इसको किसी भी log के base में लिख सकते हैं let's say I have to write in terms of base C तो क्या लिख हूँ हम है बहले तो मैंने लिखा log A upon log B अब जो base चाहूँ मैं अपकोस valid होना चाहिए that should be greater than 0 and not equal to 1 वो बात की बात है but I can write it any base तो let's say मैंने लिखा base D तो मैं इसको लिख रहा हूँ log A to the base B और E चे भी D इसका प्रूफ हमने कल देखा था यह था हमारा property number I think 7 था ठीक है अच्छा आप सुनना अप इसी के कुछ derived result है वो देख लेते हैं जो frequently use होंगे हमारे questions में तो मैं उसको अलग property नाम नहीं दे रहा हूँ देया नतिक बाट base changing theorem के अंदर इसी का कुछ derived version तो let's say मैं उसको नाम दे रहा हूँ लेखना क्या लिख रहा हूं मैं log of A to the base B is equal to 1 upon log of B to the base A बहुत जगे यूज होगा यह हमारा questions में क्या किया देखो नियुम्रेटर में तो क्या था हमारा argument यह था बेस भी था पर उस पूरे लोग को मैं डिनॉमेंटर में ले गया और आर्गुमेंट और बेस को इंटर चेंज कर दिया तो हुआ कैसे एक ही step का है क्या कि हमने इसमें हमने देखना प्रूफ देखना इसका तरीका क्या देखना इस चीज़ को में दो तरीके से सब्झ सकते हैं फस्त वेस देखना इतर में इतना लिखना उन्सक्ति फूरे लॉग ए को पैट लॉग बीके नीचे लीचे लेकर गैया है यहां से यहां तो क्या लिख सकता हूं मैं, base तो same ही है of course, तो कोई भी base लिख लिख लिए let's say मैंने इदर base माल लिया था तुमारा d base can be anything माल लिया इदर मैंने इदर भी d लिखा तो ये क्या हो गया मेरा reverse direction में, log a to the log b to the base, ये हो गया denominator में so this is equal to log of sorry, 1 upon log of b to the base hands proof, एक ही लाइन का था, मतलब दो लाइन का बोल सकते हैं ठीक है अच्छा इसी को दूसरा बोलने का तरीका क्या है देखना एक बार और इदर क्या किया, सुनना द्यांसा, पहले इतना copy कर लो उसको video का पॉस्ट करो, अब मैं बहुना इसी से हम एक और कैसे तरीके से इस पर आ सकते हैं, देखना, इसको copy कर लिए ओप तुमने, हम मैं बता रहा हूं, इसको रप कर रहा हूं, मैं इधर ही edit कर रहा हूं, क्या किया मैंने, इसमें base changing theorem लगाया और base, मैंने नया base ले लिया, क्या लिया, क्या लिया, मैंने new base a लिख लेना, new base smaller, small a, small a, small a, clear है, पहले तो मैंने general लिया था D, फिर numerator वाले को denominator ले जाके, ulti direction में, base changing theorem लगाया, पर इसमें मैंने क्या किया, base changing theorem लगाया और नया base उसको माल लिया, अब ध्यान से देखो निमिनेटर क्या लिखा है लॉग यह तो वन होता है अगर आर्गुमेंट और बेस तेम हो इसको रीट कैसे करते थे कि यह पर हम क्या पावर लेगे कि यह आ जाए तो इसमें हमारा एकी स्टेप में आ गया हमें ऐसा भी नहीं करना पड़ा दुबारा ब बहुत सिंपल भी प्रॉपर्टी इस हो गई लॉग ए टुद बेस एस वन तो यह वन अपन लॉग बच्चों तो वीडियो को पॉस करो इसको कॉपी करो अब हम इसके फर्दर रिजल्स देखते हैं यह तो कहा रिजल्ट वन किसका बेस चेंजिंग ठेरम का अब हम देखें बेस की पावर में के दिया है और दिस वन बाय के टाइंज लॉग ए टुद बेस भी बहुत ही इंपोर्टेंट है इस रिजल्ट टू और बेस चेंगिंग क्या हुआ इसमें जो बेस है पहले देखो हमने इस से पहले प्रॉपर्टी पढ़ी थी फॉर्थ या फिफ नंबर क कि आए इसमें पावर आर्गूमेंट पर नहीं है जो बेस है उसके ऊपर आर्पावर के है तो वह भी आगे आएगा लेकिन अल्टा होके मतलब 1 by k ताइम लिए रहे है उदर तो हमारा डारेक्ट लिक आगे आता था कब जब आर्गूमेंट के ऊपर पावर के होता था अभ यहां प्रूफ देखते हैं तो पहले इसको लिख लो आप देख रहे हम इसका प्रूफ प्रूफ वही बेस एक फिरम सही होगा है किया इसमें हम लगाए मैं कि ले रहा हूं तो देखना क्या लेका हम पहले तो लॉग ऐ लगाया लेकिन हम नया बेस किसको माने अब मैंने इसमें लगाया बेस माना बी देखना मैंने नया बेस बी लिखा नया बेस बी लिखा लगाया मैंने इदर से बेस चेंजिंग थेरम बेस बी सीटी बोल देते बेस बेस अब सुनना नुमिरेटर को तो एटिस लखे नहीं दिया अब डिनॉमिनेटर में दुबारा ये वाला प्रॉपर्टी लगाते हैं कौण सा के कई पावन गार्ड पावर के ऑगत ओक आगे आजाता है तो इदर के आगे पर नीचे वाले के सब्सक्राइब के वह आगे आजाएगा वह एदर क्यों नाइस लोग वी टू दा भेस बी अब आपके यह नहीं वह क्यों विकाउब अर्गुमेंट इंट से तो फाइनली अमरे क्या मिला देखना के डिनों इंटर पर लिखाए लोग टू दा बेस भी वही तो अमें प्रूफ करना था हैंस प्रूफ क्या रखेंगे याद कि अगर बेस में पावर है तो उस पावर को आगे लेके आएंगे विट वन बाइखेंगे अब हम रिजल्ट देख लेते हैं इसका वीडियो को पॉस्ट करो इसको इसको कॉपी करो ना इलसी रिजल्ट 3 और बेस चेंजिंग थेरम इस सब अभी प्रोप अब देखना एक चीज़ यह भी लाइन का है log of a to the base 1 by b is equal to minus 1 minus of log 8 of the base 1 by sorry a to the base b and this is further equals to log of 1 by a to the base b actually हमें यह रोनों का देखना था बीच में इंटरमेटे इस स्टैप में लेक दिया बैसिकली वो पूफी हो गया तिस तो काल्ड पूफ अब देखते है का बोला इसने कि बेस में 1 by b लिखा है और आर्गुमेंट में a लिखा है तो क्या कर सकते है इधर b लिख सकते इधर one by a कैसे आया देखना क्या किया जैसा कि इस वाले को मैं कैसे लिख सकता हूँ log of अब मैंने पता है कि अगर बेस में कोई पावर होता है तो वो बाहर आ जाता है तो वन अपॉन के के एर इस माइनस वन और यह होगा लॉग ओफ अब क्या कर सकते हैं अब वाली प्रॉपर्टी जो आगे नंबर है उसको आर्गुमेंट की पावर में लिख सकते हैं तो क्या हो जाएगा यह इस इक्वल टू लॉग ऑफ एक पावर माइनस वन क्या होता है वन भाई क्लियर है बच्छो कैसे हुआ है हमारा ठीक है तो वीडि चोटे-चोटे कुछ examples देखेंगे जिससे और understanding हो हमारी clear तो क्या-क्या देखा हमने बेस्टे इन धिरम में फस्ट पॉइंट तो प्रॉपर्टी देखे थी लॉग ऑफ ए टू बेस बी इसको हम ले सकते हैं लॉग ए अपॉन लॉग बी और बेस कुछ भी ले सकते हैं तो बी को इंटाई निचे लेकिया ॹशल में ए लॉगङय का दान गांव के सकते हैं तो इस सथी तो लॉग वन बाई एक दिमाग में रखना बहुत अच्छी प्रॉपर्टी यह बहुत जगे यूद होगी उसमें इस्टेशली यह चीज यूद होगी ठीक है बेस चेंजिंग खेरा और तो मैं प्रूफ भी आना ची है एक प्रॉपर्टी गार जो कि मैंने बताया भी तुम्हें प्रॉपर्टी तो इसको कॉपी करने पार समराइस करके तुम लोग भी ब्रैकेट बनाके अब हम देखते हैं हमारा ने इसमें कुछ चोटे-चोटे कोश्यंस देखना मैंने लिखा लॉग ओफ फाइव दा बेस तो यह क्या हो जाएगा हमारा अगर मालूम मुझे चदवत परद्या है इसको लॉग बेस फाइब लिखने के लिए लिखने के तासमें तो किसी कॉशन में है तो क्या जाएगा लॉग ओफ वण वण अपॉण लॉग उफ फिक्स दा बेस जैसे कि फिर मैंने देखा अपना log of 5 square to the base 6 square चले कम करते हैं पहले इतना ले ले लेते हैं तो यह किता हो गया अब मैंने का बोला आर्गूमेंट में क्या है पावर 2 है तो इसको में k है तो k आगे जागे क्या होता 1 by k तो this is 1 by 2 log of 5 to the base 6 मैंने लिखा log of let's say 6 cube और इदा लिख दिया 7 की पावर 4 देखना व्यार से अधर हम दो चीज़ लगाएंगे एक तो base changing धिरम वाला और एक इस से पहले जो कल पड़ेते हैं देखना क्या लगा रहा हूं मैं यह 3 तो मेरा आगे आएगा तो हो गया 3 times as it is अब मैं base पर work करता हूं तो base की power क्या होगी आगे आएगी बट denominator में आएगी so this is equal to 3 और 4 है तो इदर आके 1 by 4 तो 3 into 1 by 4 is 3 by 4 और जो होग है log of 6 to the base 7 तो इतर हमारी दो property लगी है clear है अच्छा for example और देख लेते हैं base changing theorem के उपद मैंने लिखा log of 5 to the base चलो 1 by 5 देखना अब द यहां से क्या करें हम इसको लिख लिया है log of इसको डिरेक्ली भी लिख सकते हैं कैसे तो इस वाले रिख सकता हूं जो 4 तो ड्राइब रिख सकता हूं यह पर इसको ऐसे लिख सकता हूं 5 की पावर minus 1 और यह 5 आप माइनस आगे जाएगा तो क्या होगा अपॉन अपॉन माइनस वन उपचे का लोग ओ तो दूबेस पाइप और यह चीज के हमारी बन है माइनस वन इंट्व ऐस माइनस है अब करो ऐसे रीड भी कर सकते हो मैं या सब है वान फाइप का इस प्रोखल की वागा 5 कैंस अंस सब्सक्राइब सकते तरफ एच ब्रौत की तो अम देखते हम आरा आप एक्सपाइंट पॉइंट पॉपी करो वीडियो को पॉस करके अब एक नोट देख लेते उसके बाद उस प्रॉपटी को देखते हैं यह जो नोट लिखा रहा हूं इस इन ट्वेल्ट क्लास अलसो इन टॉप चैप्टर क्याल्कुलस एक टॉपिक आया हुआ हमारा क्याल्कुलस बहुत बड़ा बहुत सारे चैप्टर उसमें यह नोट यूज होगा और अभी तो हम यूज करेंगे यह मैं सोचना कि अभी यूज हो रहा बाद में नहीं होगा इस नोट का यूज बाद में भी होगा वह क्या है देखना कोई भी नंबर के हैं लेट से के सम नंबर इसको मुझे लौक के समें लिखना है यह बोला एनी नंबर के लिखलो चलो एनी पॉजिटिव कि नंबर के इए एधे एक स्टरा इन टाrąप इन टांब्स है सो मैं कैसे रिखले महिए था पर हखते हencias mai07 तो मैं कैसे लिखूंगा हो देखना के इस इक्वल टू अच्छा पहले मैंने लिख लिए चलो एक काम करते इस पर से लिखते हैं एक ही पावर लॉग ऑफ के टूदबेस यह मेरा हो गया के को इस एक्वल है लोग क्या इसको पावर लॉग के टूदबेस एक इस को एकमेट के लिए हाइड कि अब अब basic definition से क्या बोलूँगा एक नमबर है जिसको अगर एक ही पावर में लिखा तो मुझे के मिलेगा क्या था लॉग के टुद बेसे की basic definition क्या होती है यह एक नमबर है इस complete is one number when raised on a I should get k तो की के पे रेस किया तो I should get k clear है तो इस fact का use करूँगा मैं next property में तो पहले तुम इतना पाट लिख लो कि हम कोई भी number k को lock it off में ऐसे लिख सकते हैं एक ही जगे में कुछ और भी लिख सकता हूं लेट से मैंने लिखा c की पावर log k to the base c लेट से लिखा हूं 5 की पावर log k to the base 5 all are equals to k only this can be anything but it should be defined of course log base अगर यूज कर रहा हूं तो यह को greater than 0 पड़ेगा और 1 के बराबन नहीं होना पड़ेगा मैं इस k को ऐसे नहीं लिख सकता हूं देखना द्यान से मैं ऐसे नहीं लिख सकता हूं 1 की पावर log k to the base 1 this is wrong क्यों base cannot be 1 ठीक है ना clear है अच्छा अब हम आते हैं property पे तो इसको पहले copy कर लो तुम लोग और मैं जम करता हूं next property पे वो भी काफी useful है हमारी property and that is the last property in log उसके बाद हम actual numerical practice करेंगे log क्यों पर देखना property says यह हो गया हमारा property I think is 8th one यह 7th 8 जो भी है तुम लोग देखना क्या है property A की पावर में log B to the base C is equal to क्या किया देखना यह किसके बराबर है इस A को और इस B को I can interchange according to this property क्या करोगा हूं मैं B को इदर ले क्या हूंगा पावर में लेकूंगा log और A इदर आजाएगा और C तो अभी महीं नहीं आएगा पहले भी log का बेस C था अभी भी log का बेस C है क्या होगा basically A और B interchange होगा है अलग क्या लेक सकते इसका भी हम यूज करेंगे आपने एक्जाम्पल से आज ही लूँगा एक ग्जामपल इसके उपर भी लूँगा ठीक है तो अब हम इसका पूफ देखते हैं तो क्या कर सकते हैं एक बाद खुष से भी तुम लोग राय कर सकते हो मैंने हिंट कहा दी इससे पहले वाला जो नोट लिखवाया आई लिए पार ठीक है उसके बिना भी हम प्रूफ कर सकते हैं वह भी देखेंगे बट फर्स्ट मैथे इस तो पूफ इट उसिंग दफ नोट दाए गिवन जसना वीडियो को पॉस करके बाद खुष से ट्राइ करो तो फूब इसका सुलुशन मिलब प्रूफ करने बता रहा हूं चलो तो हम स्टार्ट करते हैं इसका पूफ देखना है क्या किया है अब युद्स लोक एट यह मैंने बुला अभी मैंने देखा कि कोई भी नमबर के है किसी बीज सकता हूं कि सी उन्हाइं ला पेहर सकता हूं इसको और यहां तक तो कोई यह दम सेमी चीज आप क्या किया मैंने जांसरे बच्चों बहुत से बच्चों को इसने इसको मैं एक मिट के लिए इस पूरे को मैंने के माना अधिया इस इक्विशन में रख दिया कि इस पूरे को मैंने के माना और इस एक्विशन में रख दिया तो लहीं ही रहेगा हमारा एकी पावर लॉग वी टू दा बेस सी अब देखना मज़ेदार चीज कि बी की पावर मैं लॉग टू दा बेस भी इदर मेरा इस लॉग का आर्गुमेंट का है के के क्या है ये तो मैं इसी को लिख लेता हूं चलो यही मेरा इदर आ जाएगा चलो इसको रब करके दुबारा नहीं लिखना पड़ेगा वी कन राइडिट यह रोल इसा लिखाए च क्या-क्या मैंने इसमें के की जगे डाल दिया इस के की जगे डाला मैंने की पावर लॉग बी तु दा बेस गे कैं ऑने के लिख critic body की के जागे मेरा ब्रैक्ट आगया मैं विचिज दिस दिक के आप सुन ना अब तुम देखो कि यह जो लिखाए है और यह जो चीज है और पावर ओफ ए मतलब एक्सक्षब नियुक्न ड़नी अब मुझे बता कि ऐकस्षब्स को तो मैं इसके लोग के आगे लेकि आ सकता हूं इसको लोग के आगे लेके आ रहा हूं तो देखना क्या लिखा हो जाएगा पहले तो पहले लिखा हो जाएगा पहले तो बी अब अब यह उपर आई लॉग बीटु दबेस दबेस सी और गिवाल ठीच का लगा बेस इसमें क्या बेस चेंजिंग क्या थोड़ा सा इसका प्रूफ लिए थोड़ा सा ध्यान देना हर एक स्टेप में अब इसको लिखा लॉग बी अपॉग लॉग लॉग सी लॉग बी मन चाहा कुछ भी मिलो, it will not alter the answer, इसको लिखा log A upon log B, तो into log A upon log B, now you can see, log B, log B cancel हो रहा है, so this factor will get cancelled out, क्या मनेगा, आप क्या की है, हमने, दुबारा base changing खेरों लगाया, ulti direction में, तो log A upon log C को क्या लिख से था हूं, log A to the base C, तो B की power में, log A to the base C, वहीं तुम मुझे proof करना था, sorry कि ना, एक मिलटेक में, यह वाला पार्ट, यह, sorry, this part, this C, this is what we have to prove, and it's proof, clear है, कैसे कि यह एक बार और go through करते हैं, ठीके ना, क्या है, क्या किया, मैंने, पहले मैंने बुला कि कि किसी भी number K को, मैं लॉक के टॉंस में कैसे लिख सकता हूं, इधर B लिख दिया, मैंने B की जगे में कुछ भी यूज कर सकता हूं, B की पावर log to the base B, और वो number K, ठीक है, इस वाले में, इस वाले expression बोल सकता हूं, यह, इस वाले term में, मैंने K की जगे क्या रखा, के की जगे रखा, यह वाला part, A की पावर log, B to the base C, फिर इधर रखा, इधर भी रखा, यह, एकी पावर log, B to the base C, फिर देखा, कि इस log के लिए, जो यह यह वाला log लिखा जहां से लिखना है, और यह वाला red circle है, इसके अंदर जो भी लिखा, वो A का पावर है, फिर मुझे पता, using properties of log, इस वाले part को तो मैं log के आगे लेकिए आ सकता हूं, जो भी argument का पावर होता है, उसको लेके आया आगे, तो यह होगा log B to the base C, इसको लिखा log B upon log C, इसको लिखा log A upon log B, फिर यह लॉग B से log B cancels हूआ, फिर क्या बचा हमारा log A upon log C, फिर इसमें दुबारा base changing theorem लगाया, बट ulti direction में, तो ulti direction में लगा हो, तो log A upon log C क्या हो जाएगा, log of A to the base C, और यही मुझे proof करना था, तो finally अगर माल लो, एक परसें तो में doubt भी अगर प्रूफ में, अगर नहीं थोड़ा बहुत, at least you should know how to apply the property, property कैसे apply किया उसने, वो तो में ज़रू ज़्यादा आना चाहिए, ठीक प्रूफ आना बहुत अच्छी बात है, बट मैं यह नहीं गोल रहा है, नहीं आया तो काम चाहिए सकता है तुमारा, बट apply करना तो आना ही चाहिए, जैसे मैंने लेखा 2 की पावर log 3 to the base 5, तो according to this property, this 2 and 3 can be interchange, तो this is equivalent to 3 की पावर log 2 to the base 5, नोटिस करने वाली बात क्या है, बेस को हमने नहीं छेड़ा दोनों साइट, लॉग का बेस इधर भी 5 था, इधर भी 5 था, के बल 2 और 3 को हमने interchange किया, तो वीडियो को पॉस्ट करो, इसको copy करो, हम इसका derivation एक और तरीके से देखते हैं, देखना चलो, मैंने अब लिख लेते हैं, क्या लिखा हमने A की पावर में log, B to the base C, this is my property, हम A और B को interchange कर सकते, ठीक है, वीगन इंटरचेंग A और B, देखना, तो यह होगा मेरा, B की पावर में log A to the base C, ठीक है ना, इसका एक तरीके से अब ने प्रूफ देख लिए, अब एक और तरीके से देखते हैं, तो उसके लिए क्या किया, देखना, इस पूरे को मैंने माल लिए, let's say this is, अल्फा, क्या क्या माल लो, कुछ भी माल लो, तो मैंने बोला, A की पावर, लोग, B to the base C, is equal to, अल्फा, let's, अब मुझे प्रूफ क्या करना है, कि अल्फा इसके बराबर है, तो प्रूफ हो जाएगा, अल्फा इसके बराबर भी, इसके बराबर इसके बराबर है, क्या बोला, ये अल्फा के बराबर है, अब मैं प्रूफ कर दूँआ है, कि अल्फा इसके बराबर है, दूससे क्या प्रूफ हो जाएगा, ये और ये दूनों बराबर है, वो ही मुझे प्रूफ करना है, अब देखना नियान से, अब मैंने क्या किया, जैसा कि तुम्हें कल बताया था, मैंने, अब इस लॉग को, एक नंबर की तरह देखो, चल इसको, और मुझे नमबर की तरह सोचो, मैंने लिखा, मैंने बोला, इसको एक नंबर की तरह टीट करो, मैंने लिखा, एक पाक सूमघंति इकल के तरह кур worker, तो ये uplift talent, अब मुझे से लोग में convert करना है तो मैंने क्या खिया देखना ध्यान से स्टेप बहुत इंपोर्टेंट स्टेप है इस टाइप के स्टेप तो मैं जरूवत पड़ेंगे लेना इन कोशेंस नुमरीकल तो अच्छे लेवल के कोशेंस होंगे ध्यान से देखना मैं क्या हो रहा बेस बी ओन बोद साइड मैंने का यह दो नंबर है दो नंबर बराबर है तो क्या कि यह उन नों का लॉग ले लिया और जो लॉग लिया उसका बेस मैंने रखा भी जैसे कि मैंने कल की लेक्शन बताया था हूँ टेक लॉग हम एक्सपनेंशल से लॉग में convert करने के लिए ह साथ इस इकल टू लॉग लिया बेस बी के साथ हमें लिखना उपर वाली चीजिस के अंदर तो किसका लिया मैंने इसका लिया तो इतर लिख दिया एक की पावर लॉग बी टू दा बेस सी और अल्फा है जो ब्लू वाले में है वो तो आर्गुमेंट थे उत्सकों पर लॉ इस एन क्याए यह जो मैं एकंग कर रहे हो ऌकिक आगए आजाता है तो इस लॉग Two-Name आसकत और लॉग अहीं से लोग भी टू दा बिस और यह कतना बचा-लॉग-अड-द बेस¯ किरए competitions कि वहां में आया अब आसान हो जाएगा अभ पहले जाए से किन्वार्ट हो गया करें थे देनल इसको लगाएंगे फैनल यह गया लॉग अपन लग लोग वह एपन लोग वह ईए फार आ अफार महां द्रवागे यह सब लॉग एक लिखते हैं पूर लॉग अपन लोग अपन लॉग अल्फा टूदा बेश्टी लॉग और ऑफ अल्फा टू-वल्फा सुदा बेश्टी अब आंश्ट के लिखना इसको एक नंबर की तरह टीट करो एक नंबर लिखा लॉग असानी हो अब इसको एक नमबर की ट्रेट रीट करो किसको इसको तो लॉग ऑफ अल्फा को इदा लिखते है अब यह हो गया क्या लॉग से एक्स्पोनेंट में कनवर्ट करना लॉग टू एक्स्पोनेंट कनवर्जन अल्फा तो इदर लिखते फिर क्या लिखते यह बी की पावर में जो इससाइड रहे चैस पचा होता है लॉग और यही तो मुझे प्रूफ करना था देखो इदा ध्याल से अल्फा इस बी की पावर लॉग टू दबेसी मैंने अल्फा माला किसको था इसको और लेके गया मैं अब को बीखते है यह, क्या क्या आधर यह क्यों लिया का बेसी इसलिए लिए था यह इन वहुआ है यह उवाला पी यह व तो सेंगी हाला कि विस इस भी के चलते मैंने जब लॉग लिया दोरो साइड गेरिवेशन वह इस बी बी को देखते हूं अल्या कि उस लोग का बेस मुझे भी लेना चाहिए तब मेरा ऐसा कुछ आएगा फाइनल रिजल्ट में तो दीरे दीरे जी चीज लाइन अफ तिंकिंग डबल अब होगी तुम लोग जैसे तुम प्रैक्टिस करोगे तो मैं प्रॉपर्टी में इस लिए सो जा रहा हूं थोड़ा क अब तो अब मैं क्या कर रहा हूं मेरा काम क्या है आए लिस्ट दाउट्व प्रॉपर्टी के लोग में प्रॉपर्टी है सब कुछ अब बाकि पार्टी बचे पर्चे को बहुत चोटे चोटे बचे ठीक है तो जाद अधता 90 per cent कोशिट्स विल बी फ्रॉपर्टी दोगी अब मैं एक बार जिस्ट लिस्ट यूद्ट सो लेट वी लिस्ट गर बहुंट करके क्या तुम खुछ से रिकॉल कर पाते हो कि सारी प्रॉपर्टी इस तो सदूं यह विरिफाय देखिए तो लेट वी लिस्ट गवारी कि थे अचाहिं क्या थे लॉग से exponent exponent से log अगर log a to the base b अगर c दिया है this implies a is equal to b की power c this is why I am 1 second actually मैंने यहाँ से प्रोपर्टी बोला था बड़ इसको भी तुम प्रोपर्टी के पाउं में लिख सकते लोग a to the base a अगर आर्गुमेंट वो लॉट वन नहीं लोग वाले जिरो एसे यार रखें बेश कुछ भी ओ लॉट वाले जीरो ठीके ना चाहिए ना चाहिए लिखा फॉर्ट वन इस पावर में लॉग वी टू था बेस ए तिर वहाला ए और यह से से में इस पार्ट तो यह पार्ट नलीफाई हो जाता है इस विल लॉट यह लिखें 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 लोग लोग भी लिख लेटें लोग भी एस लॉट भी क्लाउग एक शी और बच्चों में बता है नहीं क्यों होता है यह होता है यह वह सब्सक्राइब करते हैं इसको नोट करके लिए अगर प्लॉट करता है वह अगर बॉलते हैं कि इधर प्रोड़क्ट है तो इधर लॉक्स रहा है अगर अर्ग्युमेंट में समोगा तो लॉट्ट करते हैं इसको तो इसको अर्ग्युमेंट में सम है तो उसको नहीं लिख सकते हैं इसको नहीं लिख सकता चलो इतर लिख लो इसी बाले पाट को इसी पाले पार्ट को लिखे लोग of b plus c, this is not equal to log b plus log c, this is also not equal to log b into log c, दूनों के बराबन नहीं है, ठीक है ना, बेस्ट अब का सेम ले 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 ना, a, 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 ठीक है, चला, मैं इसको रॉप कर रहा हूं, ना, I am continuing with the property, तो अब हमारा next property कहता, property number 6, देखना ध्यान से, log of a की पावर k to the base b, this is k argument पे जो पावर हो आगया जाएगा, so this is k times log a to the base b, फिर आपे हम addition में तो क्या होता है, log b plus log c, product हो जाता है arguments का, subtraction में क्या होगा, division, तो मैं इसे लिख सकता हूं, log of b minus log c, this is log of b by c, keeping in mind सबका base same है, तो let's say a, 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 फिर आते हम base changing theorem, base changing theorem में हमने क्या पड़ा, next property is base changing theorem log of a to the base b, this पहला चाहिए log of a upon log of b, base कुछ भी ले लो, let's say c ले ली, दूसरा देखा हमने log of a to the base b, इसी के अंदर one upon log b to the base, base and argument को interchange कर सकते हैं अगर denominator कातार के लिखा, फिर हमने देखा log of a, और base की power में k लिखा है, तो वो power k बाहर आएगा लेकर one by k बनके, तो this is one by k log a to the base b, और इसी के अंदर हमने base changing theorem में देखा था log of a और इदर लिखा है one by b, तो इसी के लिखा और लास्ट जो हमने property देखी वो में देख लेता हूं, पहले property को रब कर रहा हूं, तुम लोग लिख लेता हूं, इसको में रब कर रहा हूं, अब हमारे log property, property number 9, देखना द्यान से, a की power में log b to the base c, क्या कर सकते हम, इस a और इस b को interchange कर सकते, तो इस b की power में log a to the base c, clear है बच्चों, तो तुम लोग भी इसको लिखना, ऐसा नहीं कि पहले लिखा हूआ है, यह क्या होगा हमारा, एक page पे सारी summary आ जाएगी, तो revise करने में आसानी होगी, ठीक है, तो फिर आज के लिए काफी है, thank you so much for watching this,